हलो एंड वेलकम वेलकम बैक तू माकाली टारो टानिवान यूट्यूब चैनल और मैं आपके सामने लेके आया हूँ आपकी परसन के करेंट फिलिंग्स के वीडियो इस टाइम पे आपके परसन क्या फील करें उनके मन में क्या चल रहे और अगर आप यह रीडिंग देख रह करने की कोशिश करूंगा यह सब फेक लोगों का काम है तो प्लीज फेक एंड प्रोफाल से बच्छे है क्योंकि मेरा कोई प्राइविट नंबर या फिर मेल इडि नहीं है और मैं यह सब नहीं करता हूँ लेस्ट इस टाइम पर आपके परसन क्या फील कर रहे हैं तो कांड लेडिर थाम फिर मेरे पलन थे प्राइम क्या फीर एंड एम मेल यह 17 एंड प्रोफ and the three of pentacles मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके person walk schedule में फसे है यह person logically बहुत correct है बट कही न कही यह person इस time पर बहुत जादा pressure में है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह person honest रहना चाते है बट इनके family members, इनके काम, इनके दोस्त कही न कही इसको गलत दिशा में धकेल रहे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके person आपके सामने सच बोलना चाते है आपके person आपके साथ communicate करना चाते है आपके person आपके सामने जो है जो उनके मन में feeling से वो communicate करना चाते है वो real बनना चाते है वो सच बोलना चाते है बट कही न कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि उनका मन में बहुत कुछ चल रहा है पहला एक चीज, कि वो अपने काम को लेके खुश नहीं, वो अपने घर में जो भी चलर, वो अपने लाइफ में खुश नहीं The five of wants मतलब क्या है, यह आपके person इस टाइम पे बहुत कुछ करना चाते है As if उनके person life में वो कुछ करना चाते है, कुछ खरीदारी करना चाते है, यह फिर किसी के साथ कुछ बात करना चाते है But वो उस चीजों का मतलब लुफ्त नहीं उठा पा रहे यह फिर ऐसा है कि यह person इतना अधा planning कर रहे कि असली काम नहीं कर पा रहे मुझे यह भी लग रहा है कि इनके घरवाले इनके उपर pressure create करें और आपके person अपने घरवालों के साथ लड़ रहे है या फिर इनके work pressure बहुत जादा है तो कही न कही वो अपने work pressure के अंदर दब चुका है मुझे कही न कही feel आ रहा है कि आपके person बहुत जादा irritated है आपसे क्योंकि आपके person शायद आपको कुछ काम बोले थे बढ़ आपने वो चीज़ को deny किये हो या फिर आपके person आपको उस तरीके से बात नहीं किये है जिस तरीके से बात करना उनको चाहिए कही न कही मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके person अपने काम को अपने life को first priority दे रहे है because वो इस time पे बहुत pressure में है या फिर वो किसी के उंगली पे नाच रहे है कही न कही मुझे ऐसा feel हो रहा है कि इस time पे आपके person वाकिए में कुछ और करना चाहते है but उसको कुछ और करना पढ़ा है कोई एक ऐसे person है जो उनके उपर pressure दाल रहे है कोई एक ऐसे person है जो उनको manipulate कर रहे और इसी लिए आपके person अंदर से बिलकुल खुश नहीं है वो जो करना चाहते है वो कर नहीं पा रहे तो three of pentacles मुझे ऐसा लग रहा है कि over pressure situations है like मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा responsibility ले लिए है या फिर कुछ serious मामलों में फसे है ये कोई इनके ex-wife हो सकता है ये कोई third party हो सकता है जो इस time पर इसको kind of blackmail करने के कोशिश करे या फिर इसको कुछ चेतावनी दे रहे है या फिर ये जो third party है ये kind of इनको kind of इनको control करे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये third party इनका कोई past है जिनके साथ इनका कोई लेना देना अभी तो नहीं है बट ये इनके life में enter करना चाहते है और ये person उनको enter नहीं करना नहीं मतब इस person उसको allow नहीं कर रहे इसी लिए क्या हो रहा है कि third party इनको back आने की कोशिश किये है इनकी emotional life में pressure डालने की कोशिश किये है और कहीं न कहीं कोई call और message ये फिर mail किये है the five of wands and the king of shoes means कि आपके person सच बूलते है आपके person kind of अब सोच रहे कि उनको क्या path follow करनी चाहिए बट मुझे ऐसा feeling हो रहा है कि आपके person finally third party को cut करके आपके करीब आएंगे क्योंकि इस person को समझ में आ रहा है दूद का दूद पानी का पानी यहां पे एक politics हो रहा था और politics करके कोई उनके like पे घुसना चाते थे और आपको out करना चाते थे उस politics में मैं देख सकते हो किसी के माबाप या फिर किसी के family involved है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह उनके कोई कार्मिक family है जो इनके आपके person के माबाप के साथ बात करके चीजों को solve कर लिये है और अब जाके आपके person को पता चल रहा है कि यह जो भी हुआ है उनके opinion के खिलाफ हुआ है यह फिर उसके opinion मतलब उनसे कुछ नहीं पूछा गया है उनके opinion यहाँ पे नहीं ले गया है मुझे कहीं नहीं लग रहा है कि आपके person अपने आपके person आपके family मतलब उनके family के साथ लड़े आपके शादी को ले ले जे कुछ कहीं नगी उनके family members को यह शादी के रिस्ता लेके आये हैं यह फिर शादी के बात बोले हैं यह फिर इनको पूछे किस से शादी करना हैं और I think उनके family members उनको forcefully किसी के सामने जाने के लिए लिए बोल रही है या फिर किसी के साथ बात करने के लिए बोल रहा है and that's the thing मुझे ये भी लग रहा है कि आपके person का अगर divorce हुआ है या फिर ex है उनका तो इनके family उनको pressure दे रहा है कि उनके ex को बिलाने के लिए पर जो भी है ये सब इसी लिए हो रहा है क्योंकि उनका ex या फिर जो external party है जो third party है वो ये सब कर रहे है या इधर ये psychically कर रहे है the five of wants मतलब किसी से करवा रहे है ये चीज या फिर ये लोग उनके आपके जो person है उनके family के साथ that के बात किये है और अपने फाइदे के लिए आपके person को use करना चाहते है जो भी है मैं देखना चाहता हूँ कि आपके person का इस time पर next actions क्या होगा well जरूरी नहीं है कि हर चीज सब के लिए applicable हो अगर आपके energies के साथ resonate कर रहे है so definitely आप reading को आगे देख सकते हो नहीं तो skip कर सकते हो but open mind से देखे क्योंकि मैं multiple current feelings का video upload करता हूँ ताकि आप लोग intuitively सोच सको ताकि आप लोग के सामने एक at least एक basic concept रहे all the time okay क्योंकि ऐसा नहीं कि एक ही person के reading में करता हूँ different time में different energies आते हैं या update as a guidance आप देखिए let's see आपके person का next actions क्या हो सकता इस time के यह जो politics के अंदर वो फसे है यह जो family pressure के अंदर वो फसे है वो honestly तो deal कर रहे चीजों को let's see king of cups I think यह एक diplomatic approach लेंगे मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके family को यह मना लेंगे और यह situations को यह अपने grip पे लिखे आएंगे the king of cups मतलब उन लोग होते हैं जिन लोगों के life में बहुत कुछ चलते हैं but मुझे कहीं नके ऐसा लग रहा है कि यह इतना कुछ हो रहा है इनके life में यह आपको zero person बोलेंगे कुछ भी नहीं बोलेंगे क्योंकि इस person यह पूरे चीजों को अपने अंदर समीट लेना चाहते है यह person emotionally diplomatic है और यह person ऐसे बात करेंगे हाँ कुछ हुआ था बात हुआ था पर वो चीज अब चला गया है like ऐसा है कि यह person एक sentence में सबका बोलती बंद कर दिये है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह कुछ ऐसे बात बोलेंगे जिसके बाद घरवालों भी चुप, third party भी चुप क्योंकि कहीं न कहीं इस person को पता है यह दिल का राजा है, emotions का राजा है तो किसको चुप करवाना कैसा है, मतब कैसे चुप करवाना जाता है, इनको पता है इनको पता है अच्छे तरीके से कैसे किसी को silent treatment दिया जाता है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह silent treatment देने वाले है इनकी family members को और of course यह आपके उपर जादा focus बढ़ाएंगे लेट सी आपके परसन क्लिरली बोल देंगे कि इनको थर्ड पार्टी के साथ कुछ भी लेना देना नहीं है या फिर आपके परसन क्लिरली बोल देंगे कि इनके life के decisions यह खुद लेंगे the 10 of shorts मतलब कि कुछ न कुछ बुरा हो रहा था इधर यह company छोड़के कोई नए company पे जा रहे है या फिर अपने हाथों पे responsibility लेके खुद ही खुद कुछ कर रहे है मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले इपने family के उपर बहुत dependent था इनके family नको नचा रहा था या फिर third party के उपर बहुत dependent था क्योंकि इनको लग रहा था कि यह कुछ नहीं कर पाएंगे यह बहुत जादा अकेले है बर नहीं अब नहीं कही न कही यह अब positive moment पे आ रहे positive vibes में आ रहे positive zone में आ रहे और यह अपने life के जो भी negative energy है जो भी past है इस past को यह cut off करेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके person का जो next actions होगा वो बोलेंगे कि हाँ उनके decisions खुद लेंगे हाँ वो past के साथ कभी भी अपने ex के साथ यह फिर अपने ex third party के साथ यह कभी भी जोड़ना नहीं चाहते है और कहीं न कहीं मुझे ऐसा लगता है कि यह अपने family को साफ साफ बोल देंगे कि यह क्या चाहते है अपने life में but इसका यह 10 of shorts मतलब इंका results दोनों तरीके से ही आता है like that shorts can cut both away so इसका मतलब यह भी है कि यह person emotionally बहुत जादा एकदम head over the hills नहीं होगा okay यह person आपको भी बोल देंगे कि देखिए इनको समय चाहिए मुझे ऐसा लग रहा है कि यह person उतना जादा committed तो नहीं होंगे but definitely आपके साथ एक futuristic approach लेके चलेंगे like ऐसा वो नहीं बोलेंगे कि चलो कल ही शादी करते ही और शादी का बात करो अपने गर पर नहीं वो ऐसे बिलकुल नहीं बोलेंगे वो आपको भी बोलेंगे कि उनको बग्त चाहिए but कहीं न कहीं वो बात करेंगे वो आपको बोलेंगे कि वो क्या करना चाहते है future में वो आपको बोलेंगे कि आपके लिए वो क्या feel करते है वो आपको बोलेंगे कि आपके वारे में वो क्या सोचे है उनका plan क्या है future का तो इस परसन को पता है कि इनको क्या करना चाहिए बहुत सही परसन ही है और जहां पर इनको लग रहा है कि कुछ चीज बुरा हो रहा है कि कुछ चीज फाल्तु में हो रहा है वो उस चीजों को कट ओफ करेंगे और जो सही है जो एक डिसिप्लिन वे में ये बापस आ रहे है या फिर कुछ ऐसे काम करेंगे जो बहुत ही कंस्तुरक्टिव हैं या इसा हो सकता है कि आपके फैमिली के साथ बात करेंगे या फिर इनके फैमिली और आपके साथ आपस में बात करेंगे इनका एक अप्रोच होगा जो बहुत ही पॉजिटिव होगा, ते टेन फोट मतलब शायद हो सकता है कि आप और इनके बीच में कुछ विशी विशी हो रहा था, शायद ये इनको आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे थे, ये आपके साथ मुलाकात नहीं कर पा रहे थे, बिकज अफ काम और बिकज अफ सम आदर थेंगे, ये जो करने वाले ये आपका दिल खुश कर देंगे, मुझे ऐसा लगता है कि इस परसन के कंट्रोल कोई लेके बैठे थे, अब ये अपना कंट्रोल अपने हाथ पे ले रहे है, और कई न कई ये आपको रिस्पेक भी बैसकली क्या situation से यहाँ पर? ये अपने ये लास्ट को खतम कर रहे है, अभी मतलब अभी नहीं, इसके साथ आपको हाँ पर हाँ मिलाके बात नहीं करना होगा, अब ये परसन को समझ में आ रहे है कि कौन इनके लिए इंपोर्टन है और कौन इनके लिए लिए लेसर इंपो तो कही न कही यह person खुद को kind of खुद के अंदर एक ऐसे change ले के आ रहे हैं जो changes शायद आप देखना चाहते थे यह खुद को आपके लिए bend करेंगे या आपके सामने जुकेंगे या आपके बात सुनेंगे या आपके लिए काम करेंगे या आपके लिए stand लेंगे और कुछ ऐसे वो नहीं कर पा रहे थे पहले, क्योंकि इनको लग रहा था कि यही सही है, इनका बात ही सही बात है, यह आपको कुछ भी मौका नहीं दे रहे थे, यह आपके साथ contact तक नहीं कर रहे थे, अब यह contact करेंगे, क्योंकि कहीं न कहीं यह person को समझ में आ रहा है, कि आ आप ही हो उनके energy के source और 10 of shorts मतलब आप दोनों के बीच में जो भी emotional obstacles था या फिर past related karmic baggages था वो खतम हो रहा है तो यह person खुद आपके सामने आके बात कर सकते हैं या फिर आपको यह मौका दे सकते हैं बात करने क्या हूँ oh the seven of shorts मुझे ऐसा लग रहा है कि यह person कुछ ऐसे काम करने वाले जो शायद आप expect नहीं कर रहे हो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई secret surprise देंगे या फिर secretly आपके साथ meet करेंगे for a two two three hour or maybe for a half an hour मुझे ऐसा feeling हो रहा है कि यह person के साथ आप बहुत दिन बात नहीं किये थे अब यह person आपको कुछ ना बोलके आपके साथ मिलने के लिए आएंगे कुछ ना बोलके आपको call करेंगे seven of shorts का मतलब क्या है कि इस person को पता चल रहा है कि क्या क्या गलती यह किये है क्या क्या जूट यह बोले है यह person को कही न कही पता चल रहा है कि अगर आपके सामने यह honest नहीं बोलेंगे तो शायद यह खुद को कभी भी माफ नहीं कर पाएंगे the seven of shorts का जो energy है वो है कि यह आपके लिए कुछ secret plan किया है यह आपको cheat नहीं करेंगे यह आपके लिए कुछ secret plan किया है जो यह अभी नहीं कह रहा है मुझे यह भी लग रहा है कि यह आपको test करेंगे कि क्या आप सच बोल रहे हो या फिर क्या आप जूट बोल ले हो तो be very careful अगर कहीं न किया आपको ऐसा लगता है कि आप you know दो multiple people के साथ deal कर रहे हो या फिर multiple person है तो आपके person test करने के लिए आपके सामने आ रहे है या फिर वो ऐसे call करेंगे message करेंगे क्योंकि यह test करना चाहते है इनको लग रहा है कि कि क्या है आप दोनों का future so यह आपके बारे में of course यह जानते हैं आप honest हो but फिर भी इनके अंदर एक trust issue है कि कहीं लगता है कि कुछ यह आपको नहीं बोलेंगे but आपको surprise देंगे हाँ surprise दे कि इनको पता चलेगा कि हाँ आप इनको सच में प्यार करते हो तो seven of short means कि यह अपने doubt clear करेंगे और doubt इस बात के लिए ही था इनको शायद लग रहा था कि आप अभी भी किसी और के साथ बात करते हो इनको वो चीज नहीं बताते हो या फिर आपके life में कोई और है कोई एक ऐसे person जिनको जिनके बारे में इनको पता नहीं है अधिक वो doubt clear करने के लिए ये person कुछ करेंगे और ये आपको test लेंगे लेट सी इस टाइम पर universe आपको क्या कह रहे है universe का advice आपके person के लिए क्या है लेट सी eight of cups पुराने बात को भूल के एक नए जिन्दगी स्टार्ट करना होगा eight of cups मतलब धीरे धीरे आप लोग move on कर रहे हो past के disappointment से एक बढ़िया future के तरफ ये एक spiritual enjoyment भी है मुझे ऐसा लगता है कि आप अपने spirituality को लेके चल रहे हो इसलिए life का जो भी problems था वो solve हो रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि आप surrender करके आगे बढ़ रहे हो bright future के तरफ so you both are going to discuss and move on from the past and you know eight of cups मतलब क्या है कि कुछ चीज ऐसे है जिनको शाल आपको पहले लग रहा था कि नहीं मुझे answers सुनना है मुझे चाहिए कि क्या हुआ था reason क्यों वो छोड़के गहते अब आप बोलेंगे खेर आपके person आही गया है तो क्या फाइदा तो आप दोनों अपने past के situations को छोड़के आगे बढ़ रहे हो और past की issues को लेके बाते मत करो क्योंकि हो सकता है कि एक spiritual learning lesson आप किये हो एक spiritual learning lesson मिलना था आपको और वो lesson मिल चुका है second five of cups again मुझे ऐसा लगता है कि learn from the disappointments मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों शायद एक साथ नहीं हो तो कुछ दर्द ऐसा है जो कभी भी fulfilled नहीं हो सकता है आपको बहुत बुरा लगा but I think कुछ ऐसे अच्छे चीज भी involved है जिसके उपर शायदा focus नहीं कर रहे हो the eight of cups and the five of cups मतलब क्या है कि आपके दर्द को यह कभी नहीं समझ पाएंगे जितना बुरा आपको लगा था उस चीज को शायद यह कभी feel नहीं कर पाएंगे but five of cups में एक और भी better versions है वो है कि अगर आप सिर्फ अपने दर्द के बारे में ना बात करके जो अच्छे बक्त है जो अच्छे opportunities है जो अच्छे चीजे future में आप कर सकते हो इसके उपर focus करेंगे तो बहतर होगा तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको बोला जा रहा है कि don't let your past hold you back अगर आपको ऐसा feel हो रहा है कि आपको किसी नए person के साथ जाना है आपके life में कोई नए person आया है बट फिर भी आप पुराने person के लिए रो रहे हो पुराने person के लिए अभी तक attachment है तो ये message साथ दर्शाता है कि please आप अपने past के attachment को छोड़ो जो आपके life में है अभी उनको लेके आगे बढ़ते रहो please आप अपने past के साथ अपने present को compare मत करो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बार बार डरते हो ये past का situations repeat तो नहीं होगा past का incidents repeat तो नहीं होगा ये person बदल तो नहीं जाएगा नो ये आपका भ्रहम है five of cups and the eight of cups का साथ मतलब है कि देखिए आपको पता है कि कैसे आप अपने दिल को protect कर सकते हो सिर्फ अगर आप negative चीज़ों के बारे में focus करोगे न तो आपका दिल भी बहुत heavy feel होगा दिल में भी बहुत heavy feel होगा मुझे कईनद ये ऐसा लगता है कि life में dark and bright दोनों ही sides है पर इस time पे अगर आप एक hope के साथ आगे बढ़ोगे अगर आप अपने past को forgive करोगे और अगर आप एक बहुतरीन opportunity के लेके manifest करोगे कि हाँ अब जो होगा अच्छा होगा so it will help you heart chakra के उपर meditate करिए green कपड़े पहनिए blue तारा मा, green तारा मा के chanting आप कर सकते हो मा काली मा के chanting कर सकते हो मा मातनी मा के chanting आप कर सकते हो क्या होता है कि दिल बहुत, दिल को बहुत अच्छा फील होता है rose quartz crystals आप पहन सकते हो rose quartz के कोई भी crystals लेके आप बैट के meditate कर सकते हो क्योंकि five of cups मतलब कहीं न कहीं आप depressed हो रहे हो आपके past के thoughts आपको past के तरफ खीच रहे है no, please आपको बोला जा रहा है कि आपके spiritual, spirit guide जो है वो आपको spirituality के ओर लेके जा रहे है आपके past disappointments के बारे में सूचना नहीं है आपको इस time पे let's see oh wow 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 page of ones with the six of cups, six of cups मतलब क्या है reconciliation, यह आप सब लोगों को ही पता है, बट six of cups का एक और बहतरीन पहलू है कि जो जो प्यार हम लोगों को नहीं मिला है बचपन में, वो प्यार आपको मिलने वाला है, I think जो प्यार आपके person आपके लिए बचा के रखे थे, शायद वो नहीं बोल पा रहे थे, अब वो बोलेंगे express करेंगे, relief मिलेगा and the page of ones मतलब relationship का dimensions change होगा और यह dimensions क्यों change होगा क्योंकि आपके relationship stuck हो रहा था आपके person pattern नहीं बदल रहे थे आपके person को ऐसा लग रहा था कि पिछले 6-10 सालों में एक ही जैसे है अब यह person नहीं twist लेके आ रहे है in a good way, अब यह person आपका बात सुनेंगे, आपके बारे में सोचेंगे और आपके जैसे बनेंगे, six of cups मतलब यह कुछ ऐसे चीज आपके लिए लेके आ रहे है जिसको आप पहले नहीं सोचे थे हाँ, आपके दिल में ख्वाइश है तो था बट आपने इसके सामने कभी नहीं वो चीज पूच पाये थे, बिकरस आपको लग रहा था कि वो चीज उनके लिए करना नामों की नहीं हो और वो चीज कभी नहीं कर सकते, ऐसा मुझे लगता है कि वो पहली बार आपको अपने घर लेके जाएंगे, या फिर ऐसा लगता है कि वो पहली बार आपको कोई डेट में बुलाएंगे जहां पे शायर आप कभी भी expect भी नहीं कियोगे वो ऐसा हो सकता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि relief मिलेगा आपको emotional fulfillment मिलेगा आपको the page of wants मतलब क्या है कि बक्त आ चुका है न कि आप courageous बन जाओ आप relationship को लेके negative मत बनो आप manifestations की वपर believe करो spiritual process की वपर believe करो hopeful रहो जितना positive आप रहोगे उतना positive आपको मिलेगा so अगर आप reconciliation के लिए manifest करे और आपका मन बोड रहे के नहीं होगा नहीं होगा please यह वाले mindset हटाओ क्योंकि आपको believe करना है हाँ आप अच्छा कर सकते हो recovery होगा यह होगा और health, wealth and emotional recovery तीनों का बात ही मैं कर रहा है so at this time मुझे यह advice देना है आप लोगों को universe आपको कह रहा है कि अपने काम पर focus करो और अपने emotional fulfillment की उपर focus करो आपको देखना नहीं कि कैसे होगा यह universe automatically आप दुनों को एक साथ लेके आएंगे एक emotional fulfilling journey आपके लिए वेट कर रहे है और यह destined है आपको effort डाना नहीं है यह automatic हो रहा है तो कि आपके person कि कोई हैं कुछ message आपको मिलेगा जहां पर आपको जाना पड़ेगा और यह short visit हो सकता है all the best, bye bye, take care अगर यह reading अच्छा लगा है तो please like कीजिएगा and comment sections पर लिख दीजिएगा divine bring love divine प्यार को बुलाईए यह भी आप लिख सकते हो and इस video को आप लोग share कीजिए मैं मिल रहा हूँ बहुत ही जल्दी नहने वीडियो के साथ आप लोग बीच में आके दीखते रहेगा कि भी हर वीडियो का notifications नहीं जानता है इसलिए मैं बोटना हूँ जै मंगा